संख्या का वर्गमूल निकालना, जैसे कि 625 का वर्गमूल निकालना है तो इसकी दो विधियाँ हैं, एक गुणनखंड विधि, एक गुणनखंड विधि है और दूसरा भाग विधि है। तो गुणनखंड विधि में होता है, जैसे 625 है तो 625 का हम फैक्टर लेते हैं, गुणनखंड करते हैं। तो 625 का हाँ जब हम गुणनखंड करते हैं, जो 625 का जब गुणनखंड करें, करेंगे जब हम, तो 625 में दो का भाग देंगे तो जाएगा नहीं, तीन का जाएगा नहीं, चार का जाएगा नहीं, पाँच का भाग देंगे। पाँच का भाग देते हैं जब हम तो एक सौ पच्चीस आता है, और फिर एक सौ पच्चीस को हम पाँच से भाग देते हैं तो पच्चीस आता है, फिर पच्चीस को हम पाँच से भाग देते हैं तो पाँच आता है, फिर पाँच को हम पाँच से भाग देंगे तो एक आएगा। अब इसके गुणनखंड हो जाएंगे पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच, पाँच गुणे पाँच का एक जोड़ा हो जाएगा और पाँच गुणे पाँच का दो जोड़ा हो जाएगा। तो पाँच गुणे पाँच के एक जोड़ा से एक पाँच और दूसरे जोड़ा से एक पाँच हो जाएगा, पाँच गुणे पाँच पचास पच्चीस, ये हो गया छः सौ पच्चीस का वर्गमूल पच्चीस हो गया। और सेकेंड मेथड है, सेकेंड विधि है, दूसरी विधि है छः सौ पच्चीस। छः सौ पच्चीस में भाग विधि में क्या करते हैं हम कि दाहिने तरफ से दो दो का जोड़ा बनाते हैं, दो दो जोड़ा बनाते हैं। तो दाहिने तरफ से एक जोड़ा हो गया पच्चीस और दूसरा जोड़ा छः है। अब क्या करेंगे हम कि दो से भाग देंगे, छः से कम होना चाहिए तो दो नौ चार हो गया, और तीन से भाग देंगे हम तो तीन त्रिक नौ हो जाएगा, जो कि ज़्यादा हो जाएगा, अतः दो से ही भाग देंगे हम तो दो दूना चार हो जाएगा, चार हो गया ना। अब इसके बाद क्या करेंगे हम छः से चार घटा देंगे जब हम, तो बचा दो, दो बच गया। और जोड़ा में पच्चीस है तो पच्चीस को एक साथ उठा उतारेंगे हम, तो पच्चीस उतर गया यहाँ पे, दो सौ पच्चीस हो गया। अब क्या करेंगे हम, दो का जो भाग दिया था यहाँ पे हम, तो दो आया था यहाँ पे ना, अब दो को इसमें जोड़ देंगे हम, दो प्लस दो हो जाएगा चार हो जाएगा। अब चार का भाग देंगे हम बाईस में, तो चार पच्चीस बीस हो जा हो जा रहा है। अब पाँच को हम यहाँ पे लिखेंगे और एक यहाँ पे लिखेंगे। अब इस पाँच का गुणा हम इसमें करेंगे, मतलब पाँच का गुणा पैंतालीस में करेंगे, तो पचास पच्चीस हो गया यहाँ पे, हाथ लगा दो, और पाँच चौके बीस हो गया, अब प्लस दो हो गया, बाईस हो गया, दो सौ पच्चीस। अब इसको घटा देंगे तो दो सौ पच्चीस से दो सौ पच्चीस कट जाएगा, अतः छः सौ पच्चीस का गुणनखंड हो जाएगा, छः सौ पच्चीस का गुणनखंड हो जाएगा पच्चीस। ये underroot में होता है तो यहाँ हमेशा दो होता है।